आज मैं आपको पीनट चटनी जो घर पर कैसे इसली बनाते हो दिखाने वाली हूं या मुनफुली के चटनी या शेंगा चटनी जो भी आप उलाते हो इसे मैं आपको बहुती इजी तरीके में बता दूँगी फाइव मिनिट्स में आपके घर में बन जाएगा ये ट्राइ चटनी पीनट चटनी और आप इसे चपाती के साथ या दोसा के साथ इस चटनी का मज़े ले सकते हो इसके लिए फाइव फाइव इंग्रेडिंस में ये फुर्म अमसराइव साथ ऐसे मौब फाली को मैंने क्ली वाइव दिए तर्मरिंट ट्रम लिया ये और मैंने हो आपको तोड़ा शपाया ये तोड़ा सा सौल्ट туда रहा हुआ है एतने इंग्रेडेडिन्स में आपको आपको पीनट चटनी घर पर बन जाएगा सो चलिए इसे फटा पट स्टार्ट करते हैं पहले मैंने यहां पे पीनट्स को मिक्सी में डाल के पॉडर कर लिया है अभी मैं इसमें गार्लेक और रेड चिली पाउडर और इमलेस में डाल रही हूं इसमें मैं अभी गार्लिक डाल रही हूं और रेड चिली पाउडर और टम्रीन चिलिए और डाल रही हूं और मैंने सॉल्ट इसमें आड कर लिया अरड़ी सो इसे मैं अभी और एक बार मिक्सी लगाऊंगी तो हमारा पीनट चट्टी रेडी हो जाएगा सो इसे मिक्सी में अभी मिक्सर लगाना है फ्रेंट्स पीनट चट्टी जो ड्राइ चट्टी है यहांफली की चट्टी जो अभी रेडी हो गया है सो इसके लिए आपको जस्ट फाइव मिनेट्स लगेंगे और बहुत ही एज़ी है सो आप भी इसे घर पे ट्राइ कीजिए और चपाति के साथ या दोसा के साथ इस चट्टी का प्रसे लीजिए सो बहुत ही एज़ी है बहुत ही टेस्टी परेगा इस चट्टी प्रसेजिए